प्रुमुच्छी बांद के बोलिए भारत माताजी सरम पेंचे इसके तो मिनद आजे आपे बैठो मैं धन्यवात देने के लिए खड़ा हुआ हूँ और अपने सभी कारिकत्ताओं से भोलोगा आप कहीं न कहीं बैठ जाओ आप खड़े मत रहूँ पुर्जियां बहुत हैं मेरे धन्यवात के बाद अभी कुछ भाई लोग स्वारत भी करना चाते ते वह भी हो जाएगा अभी अभी हमने प्रदान मंत्री जी को लाइफ सुना और प्रदान मंत्री जी देश के हर इस्टेट में जो टीम बैठी हुई है उनका परिचे भी कराया वो स्वच्छता वियान के लिए क्या कर रहे हैं ये भी हम लोगों को बताया और कई जगर लोग बैठे हैं उसका द्रिश्च हम को नहीं दिखा जैसे हम आप यहां बैठे हैं यहां का द्रिश्च दिखा यहां का नहीं दिखा ऐसी ऐसी जैसे आज हम यहां बैठे हैं और स्क्रीन लगा हुआ है ऐसा आज देश में तीन लाख स्क्रीन लगा है कितना लगा तीन लाख मतलब नरेंद्र मोदी जी को हम सबसे पहले धन्यवाद करते हैं कि उन्होंने डीजिटल इंडिया का इतना अच्छा प्रयोग करना शुरू किया कोई कहावत है न कि जंगल में वोर नाचा किसने देता तो भईया मोर तो नाच रहा है लेकिन पहली बारे कैसे प्रदान मंत्री हवारे देश के इसा स्री नरित्र मोदी जी जो डीजिटल दिवस्ता का अब पहले हम लोग सुनते थे कि जब भगवान राम का राजगती हुआ तो दुनिया बर से लोग देखने के लिए आए तो जो जहां का वही राम जी से मिल रहा था आज हम लोग कहते हैं अरे ऐसा कैसे हो सकता था कि राम जी एक और सब को दिख रहे हो आज हम बोल सकते हैं वो बात सही थी क्योंकि नरिंद्र मोदी एक हैं लेकिन देश के तीन लाख जगहों पर दिख रहे हैं ये तो हमारे भगवान राम जी जब एक राजा के रूप में काम करते थे तब भी ये विवस्ता थी आज वापस हम लोग इस विवस्ता को कर रहे हैं क्योंकि हम को फिर से भारत को विश्य गुरू बनाना है और विश्य गुरू बिना स्वच्छता के राम नहीं बन सकते हैं इसलिए मैं आप सभी का धन्यवाद करता हूँ आप लोग यहां आए मीडिया का धन्यवाद करता हूँ मीडिया के लोग वी आए अपने प्रदेश के कई पदाधिकारी हमारे गजेंद्र जी गजेंद्र यादो वो जिले के प्रभारी हैं हमारे प्रदेश के उपाद जैक्स मुहन सिंग बिष्ट जी हैं और प्रदेश पदाधिकारी कोई नहीं है और हमारे अस्थानिय बिढायक मिरे भाई जबीज प्रदान जी जो कल बारा करोड की लागत से एक सड़क का उधगातन करने वाले हैं हम भी आएंगे उसमें उसका उधगातन करने के लिए और बहुत जल्दी यहां भी आएंगे जो सड़क है इसको भी 6,300 करोड रुप्या ने दिन गर्करी जीने दे दिया है सर इस सड़क को भी हम बहुत बड़ी सड़क पना करके इस बैपी दिवस्ता को दिलुस्त करेंगे हम सभी धन्यवाद करते हैं हर उस नागरिक का माता का बहन का जवान यहां आए है युवाओं का धन्यवाद के बार अभी सुचता भी आते तो उसके बाद तो चले जाएंगे न एक-एक ध्यक्ती का मैं धन्यवाद करता हूँ जिन हमारे एमसिरी के जिन करमचारियों का यहां पे स्वागत हुआ उनका मैं धन्यवाद करता हूँ और जो लोग हमारे भाई लोग वहां पे ताले जंडे लेकरके हमारे सफाई करमचारी खड़े हैं मैं उनका भी दन्यवाद करता हूँ लेकिन हम सिर्फ एक बात उनको बताना चाहते हैं अगर भारतिये जंतना पार्टिये देली प्रदेश के अध्यक्ष से आपको कुछ बात कहनी है तो पहले एक बार बतातो दो हमको तो आपने बताया ही नहीं हमसे आप मिले ही नहीं हमको कुछ जालकारी आपकी समस्या की है नहीं अगर आप हमारे लिए काला जंडा लेके आये हो तो पहले हमको जालकारी दे देना चाहिए और अगर ये जंडार विंद के जिरिवाल के लिए है तो फिर आपका डबन स्वागत है क्योंकि मैंने दो दिन पहले देखा दिल्ली के मुख्यमंत्री के सामने हमारे दिल्ली के सफाई करमचारी बड़ी संज्या में बेचे थे और ये भी उनी के एक लोग है ये तकलीफ में है मैं इनको मिलना चाहता हूँ इसलिए कोई जाए और जाके उनको बताए कि आप बहत्व अपनी समस्या बताओ तो अब इनकी समस्या में सरे धन्यवाद देते हुए आप लोगों को जानकारी है अभी मुख्य मंत्री ने कोस्टर लगाया कि मैंने इनका वेतन बढ़ा दिया और बीजेपी ने वेतन घटा दिया अब आप बताएए बीजेपी का द्यक्ष में बीजेपी के उपाद्यक्ष मोहन सिंग पिष्ट हमारे यहां के मेयार हमारे जोन चेर्मेन प्रमोद हमारे स्टेंडिंग कमेटी चेर्मेन सत्पाल सत्पाल जी यह जो जूत का प्रचार हो रहा है इसको प्रमोद जी आप लोग तोड़ दो अगले पाच दिन के अंदर इनके जो भी मांग है उनको स्टेंडिंग कमेटी चेर्मेन के रूप में आप इसको पास करो क्योंकि इनकी कुछ समस्या है हमको पता है जिनको हम लोगों को पास करना हम इसका समखतर करते और इनकों बताईए अब ये क्या है ये लोग बिना जाने हर काला जन्ना दिखाएगे तो हम तो मालोगदार है हम तो इसको कोई भुला नहीं मालेगे लेकिन अगर यही कोई गंदिर सोच का लेता होगा तो आपके काले जन्ने से नराज हो जाएगा फिर आपका काम बनने की जन्न विगण जाएगा लेकिन हम भाजपा के लोग है हमारे भाजपा के राश्तिय संग्धिन महामंत्री स्री रामलान जी जिन्होंने अपना पूरा जीवन भार्तिय जन्ता पाटी और एक प्रचारक के रूप में खपाया है आज हम लोगों के बीच में ये चाहते हैं तो पूरे देश के प्रमुक है अगर ये चाहते हैं तो देश के किसी कोले में आज ना सकते थे लेकिन इनका प्यार है हम यमनापार वालों के लिए इन्होंने पूरे देश में यमनापार को चुना है इसलिए हम लोग आदमी इस राम लाज जी का धन्यवाद करते हैं और हम धन्यवाद करते हैं उस इंजिनियर का भी धन्यवाद करते हैं जो लगातार स्क्रीन को ठीक करने में लगा था बाद में थोड़ी सफ़ता मिल गई इसको डैमेज कंट्रोल कहते हैं उन्होंने विप्रीत परिष्ठिती में सब कुछ किया और मैं MCD के सभी सफाई करमचारियों को एक बात कहना चाहता हूं MCD के सफाई करमचारियों के जो और स्थाई सफाई करमचारी हैं उनको क्या बोलते हैं? देली वेजेज उनकी एक मांग है कि देली वेजेज को हम लोग परमा नेंड करें जिस दिन अरविंद के जरिवाद ने MCD का फंड देना शुरू कर दिया मैंने जीवन में मैंनों सर के सामने हैं इनके सामने नहीं बोलना चाहता इसी बाते लेकिन हमने दुनिया में कितना निगेटिव व्यक्ति अपने जीवन में कभी नहीं देखा जो सिर्फ और सिर्फ ओच्छी राजनीती कर रहा है सर जब इनका केस था तो इन्होंने अपने केस के लिए राम जे खमलानी को लगा है दो करोण रुपिया उनको फीज दिया जब इनको अपने उपर केस आया थपड़ मारने वाला तो ये देश के सबसे बड़े वकील को करते हैं और जब हम लोगों ने कहा सफाई करमचारियों का पैसा बढ़ा हो वो जब इनका इनको ने भेजा सुप्रीम कोर्ट में तो वहाँ एक ऐसा वकील लगाया कि वो वकील पहले ही दिन केस हार के आगे सुप्रीम कोट में जब सफाई कर्मचारियों का वेतन पढ़ाने के लिए वकील लगाना का सर जिसको भारतिय जन्ता पार्टी सपोर्ट कर रही सत्पाल जी मैं सर के सामने आपको विजेपी के तरफ से छूट देता हूँ कि आप उनकी मानों को उनकी चार-पाच मांगे जो हमने नौर्ट एंसीडी के दोडों की मानी है उसको यहाँ पे पिछली मान को ध्यान में रखते हुए हम लगों ने जो और एंसीडी में मांगी है सर उसको यहाँ पे एथ हप्टे के अंदर अपने स्टेंडी कमिटी से पास कर आदे उसकी बंड की जो समस्या आगे होगी उनको बिठाईए उनको समझाईए क्योंकि सुच्छता का यह अभियान बिना इनके पूरा नहीं हो सकता हम दन्यवाद देते हैं स्री लाजवियानित्यवारी जी को यहाँ पस दिए हम दन्यवाद देते हैं यहाँ पे अपने सभी पार्षदों को राजकुमार बलन जी है केके अगरवाज जी है हमारी उर्मिला राना जी है और नीता फिष्ट जी है सुस्मा मिस्रा है और को छूद्रा कहां कि था है अनिल प्यागी जी है अनिल जी आपका मोज स्वागत और कोई छुटा तो नहीं और संद्पाल जी तो हाई है प्रमोज दुप्ता जी है हाँ एले मैं तुमलों की पुरुपार्सद पूजा मजान जी है और कई हमारे पुरुपार्सद भी यहां पे उमस्ठी थे सर्थ सब्क्या शर्मा जी है पुरुवेयर और पुरुवाले हाँ उठाए दिखाई दे रे समझे जैन जी है सबी मंडल अध्यक्षिकन का बहुत बहुत धन्यवाद आने के लिए सबी मोर्चा के अध्यक्षों को बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी लोगों का और सभी कारिकताओं के साथ जो हमारे प्रमुख पाकी के पुरु मंडल अध्यक्ष हैं आप सभी को सुसील चौदरी को भुशन ज्यागी को कितना नाम भया नमस्ते मतलब एक बार सब लोग हाँ उठाईए जो जो लोग पचे हो आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद जो जो हाँ उठाए और वीडिया के साथ साथ उन लोगों को भी बुला लो आओ मैं तुम से बात करना चाहता हूँ आओ मेरे पास पुलिस उनको रोके नहीं उनको बुला दीजिए अगर मेरी आप बात आप लोग के पास जा रही हो तो आप लोग आजाओ अगर बात करनी में दो मिलिट बात कर लोगा और आप सभी को धन्यवाद देते हो पर आप वामंत्रित करता हूँ सफाई के बाद उनसे बात करेंगे प्रमोट जी उनसे बुला दो हमारा दिल बीजेपी बिलकुल उनके साथ है